हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल ask board में। देखिए आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ बोर्ड परीक्षा के लिए फिजिक्स यानी भौतिकी के काफ़ी महत्वपूर्ण 25 वायरल ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे जो आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो आपको एक भी प्रश्न को स्किप नहीं करना है, वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखना है। और देखिए आपको जो भी प्रश्न याद ना हो उसको क्या करना है, आपको नोटबुक पे लिखना है और लिख के उसको याद कर लेना है। और आपको लास्ट में ये ज़रूर बताना है कि आपका 25 प्रश्नों में से कितना प्रश्न सही हुआ। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और देखिए सब्सक्राइब करने के बाद से जो बेल आइकन आता है उसको दबा के आप ऑल पे कर लीजिए, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। और साथ में आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए। और देखिए ये है मेरा व्हाट्सअप नंबर, आप अभी तक हमारे व्हाट्सअप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो इस पर मैसेज कीजिए और बोलिए कि सर हमको ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। और देखिए ग्रुप में जुड़ने से आपको ये फ़ायदा है कि आपको क्लास का लिंक मिलेगा, पीडीएफ का लिंक मिलेगा, ऑनलाइन टेस्ट का लिंक मिलेगा, नोट्स का लिंक मिलेगा। तो आप लोग इस पर मैसेज कीजिए और फटाफट आप लोग जुड़ जाइए। आपको बोलना है सिर्फ कि सर हमको ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। देखिए पहला नंबर प्रश्न है कि सौर सेल पैनल का उपयोग किया जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। देखिए आपसे पूछा गया है कि सौर सेल पैनल का उपयोग किया जाता है, तो सौर सेल पैनल का उपयोग किसमें किया जाता है? तो कृत्रिम उपग्रह में किया जाता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। देखिए दो नंबर प्रश्न है कि लेजर की क्रिया के लिए ज़रूरी है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि जो लेजर की क्रिया होती है उसके लिए क्या ज़रूरी होता है। तो देखिए जो लेजर की क्रिया होती है उसके लिए संख्या परिवर्तन बहुत ही ज़रूरी होता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न बता रहे हैं हम आपको, इसलिए आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखना है, यानी एक भी प्रश्न को आपको छोड़ना नहीं है। 25 के 25 प्रश्न आपको बनाने हैं। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। देखिए तीन नंबर प्रश्न है, उपग्रह संचार में विद्युत चुंबकीय तरंग का कौन सा भाग प्रयुक्त होता है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि उपग्रह संचार में विद्युत चुंबकीय तरंग का कौन सा ऐसा भाग होता है जो प्रयुक्त होता है। तो देखिए जो सूक्ष्म तरंगे होते हैं ये प्रयुक्त होता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। देखिए चार नंबर प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और देखिए ये चार नंबर प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा में पूछा जा सकता है, इसलिए आप लोग इसको याद रखिएगा। देखिए चार नंबर प्रश्न है कि गामा किरणें की उच्च वेदन शक्ति का कारण है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि जो गामा किरण होता है उसका तो उच्च वेदन क्षमता होता ही है, तो उसका कारण क्या है। तो देखिए गामा किरण का जो उच्च वेदन क्षमता है उसका कारण क्या होता है, तो उसका तरंग दैर्ध्य कम होता है, यही कारण होता है उसका। तो देखिए यहाँ पे आपको ये याद रखना है। तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये और ये वीवीआई प्रश्न है और ये प्रश्न आपकी board परीक्षा में पूछा जा सकता है, इसलिए इसको आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। देखिए पाँच नंबर प्रश्न है कि किसी एलसीआर परिपथ में ऊर्जा का क्षय का होता है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि किसी भी एलसीआर परिपथ में ऊर्जा का क्षय क्या होता है, किसमें होता है। तो देखिए प्रेरक में होता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर। देखिए छः नंबर प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए छः नंबर प्रश्न है कि हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य भाग में पड़ती है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी ऐसी श्रेणी होती है जो दृश्य भाग में पड़ती है। तो देखिए जो बामर श्रेणी होता है वो दृश्य भाग में पड़ता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है देखिए कि रेडियो एवं टेलीविज़न प्रसारण में सूचना संकेत का रूप होता है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि देखिए रेडियो एवं टेलीविज़न प्रसारण में सूचना संकेत का रूप क्या होता है, तो एनालॉग सिग्नल होता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। देखिए आठ नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत चुंबकीय तरंग वाले गुण का है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सी ऐसी किरण है जिसमें विद्युत चुंबकीय तरंग वाला गुण होता है। तो देखिए जो गामा किरण होती है उसमें विद्युत चुंबकीय तरंग वाला गुण होता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देखिए हम आपको फिजिक्स के काफ़ी महत्वपूर्ण 25 vvi objective प्रश्न बता रहे हैं जो आपके board परीक्षा में बार बार पूछा जाता है, इसलिए आपको एक भी प्रश्न को मिस नहीं करना है। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना है और आपको लास्ट में ये ज़रूर बताना है कि आपका 25 प्रश्नों में से कितना प्रश्न सही हुआ। ये देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। देखिए नौ नंबर प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और देखिए नौ नंबर प्रश्न आपके board परीक्षा में पूछा जा सकता है, इसलिए आपको इसको याद रखना है। और देखिए ये प्रश्न अगर आपको याद ना हो तो इसको क्या करना है, आपको नोटबुक पे लिखना है और लिख के इसको याद कर लेना है। देखिए नौ नंबर प्रश्न है कि हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के दृश्य क्षेत्र का अध्ययन सर्वप्रथम किसने किया था। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए आपसे पूछा गया है कि हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के दृश्य क्षेत्र का अध्ययन सर्वप्रथम किसने किया था, तो ये किसने किया था, तो बामर ने किया था, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। देखिए दस नंबर प्रश्न भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए दस नंबर प्रश्न भी वीवीआई प्रश्न है। देखिए दस नंबर प्रश्न है कि बीटा किरणें विक्षेपित होती हैं। यहाँ पे आपको ये बताना है कि बीटा किरणें कहाँ विक्षेपित होती है, तो देखिए चुंबकीय एवं विद्युतीय क्षेत्र दोनों में विक्षेपित होती है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर।
देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न है कि आयाम मॉड्यूलेशन में मॉड्यूलेशन सूचकांक होता है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि आयाम मॉड्यूलेशन में मॉड्यूलेशन सूचकांक कितना होता है। तो देखिए ये जीरो और एक के बीच होता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए इसको आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। देखिए बारह नंबर प्रश्न है कि विद्युत वाहक बल की बीमा है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और देखिए आपके फाइनल board परीक्षा में बीमा से काफ़ी महत्वपूर्ण तीन से चार प्रश्न रहते हैं, इसलिए आपको इसको याद रखना है। देखिए आपसे पूछा गया है कि विद्युत वाहक बल की बीमा क्या होती है। तो देखिए विद्युत वाहक बल की बीमा क्या होती है, तो M L two T minus three A I minus one होता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे देखिए डी ऑप्शन है तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए आपको इसको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। देखिए तेरह नंबर प्रश्न है कि फोटो सेल आधारित है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि फोटो सेल किस पे आधारित होता है। तो देखिए फोटो सेल किस पे आधारित होता है, तो प्रकाश विद्युतीय प्रभाव पे आधारित होता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देखिए आपसे पूछा गया है कि फोटो सेल आधारित होता है, तो देखिए फोटो सेल किस पे आधारित होता है, तो प्रकाश विद्युतीय प्रभाव पे आधारित होता है, इसे आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। देखिए चौदह नंबर प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और चौदह नंबर प्रश्न वीवीआई प्रश्न है। देखिए चौदह नंबर प्रश्न है कि न्यूक्लियर घनत्व का क्रम होता है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि न्यूक्लियर घनत्व का क्रम कितना होता है। तो देखिए न्यूक्लियर घनत्व का क्रम कितना होता है, तो दस के पावर माइनस पावर सत्रह होता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन है तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देखिए आपसे पूछा गया है कि न्यूक्लियर घनत्व का क्रम कितना होता है, तो देखिए न्यूक्लियर घनत्व का क्रम कितना होता है, तो दस के पावर सत्रह होता है, इसे आपको याद रखना है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और देखिए ऐसे ही ऐसे प्रश्न आपके board परीक्षा में पूछा जाता है, इसलिए आपको जो भी प्रश्न याद ना हो उसको आपको क्या करना है, नोटबुक पे लिखिए और लिख के उसको याद कर लीजिए। और देखिए आप अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है, देखिए कि मॉडुलन के विपरीत प्रक्रिया को कहते हैं। यहाँ पे आपको ये बताना है कि मॉडुलन के विपरीत प्रक्रिया को क्या कहते हैं। तो देखिए मॉडुलन के विपरीत प्रक्रिया को क्या कहते हैं, तो वी मॉडुलन कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। देखिए सोलह नंबर प्रश्न है कि शोषित विद्युत ऊर्जा होती है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि शोषित विद्युत ऊर्जा क्या होती है। तो देखिए ये विभवांतर के वर्ग के समानुपाती होती है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। और देखिए ये vvi प्रश्न है और ऐसे ही ऐसे प्रश्न आपके फाइनल board परीक्षा में पूछा जाएगा, इसलिए आपको इसको याद रखना है। देखिए आपसे ये पूछा गया है कि शोषित विद्युत ऊर्जा होती है। तो देखिए शोषित विद्युत ऊर्जा क्या होती है, तो विभवांतर के वर्ग के समानुपाती होती है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। देखिए सत्रह नंबर प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है आपके board परीक्षा के लिए। देखिए सत्रह नंबर प्रश्न है कि जीवाश्म की आयु पता की जाती है। यहाँ पे आपसे ये पूछा गया है कि जीवाश्म का आयु का पता हम किसके द्वारा लगा सकते हैं। तो देखिए जीवाश्म का आयु का पता हम किसके द्वारा लगा सकते हैं, तो कार्बन डेटिंग से लगा सकते हैं, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है, देखिए कि किसी कण का संवेग दो गुना कर दिया जाए तो इसकी तरंग लंबाई कितनी गुनी होगी। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और देखिए ऐसे लॉजिक वाले प्रश्न आपके board परीक्षा में बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है। तो देखिए आपसे ये पूछा गया कि किसी कण का संवेग दो गुना कर दिया जाए तो इसकी तरंग लंबाई कितनी गुनी होगी। तो देखिए यहाँ पे कितना लिखा है, दो गुना कर दिया जाए तो किसी भी कण का संवेग दो गुना कर दिया जाता है तो उसकी तरंग लंबाई आधी हो जाती है। तो देखिए यहाँ पे लिखा है वन बाई टू यानी आधा। तो देखिए इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देखिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके board परीक्षा के लिए। तो अगर ये प्रश्न आपको याद ना हो इसे आप लोग याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये प्रश्न आपके board परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न है कि प्रकाशिक तंतु का सिद्धांत है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि प्रकाशिक तंतु का सिद्धांत क्या है। तो देखिए प्रकाशिक तंतु का सिद्धांत क्या है, तो पूर्ण आंतरिक परिवर्तन है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। देखिए बीस नंबर प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। बीस नंबर प्रश्न है कि प्रथम नाभिकीय अभिक्रिया किसके द्वारा की गई। यहाँ पे आपको ये बताना है कि जो प्रथम नाभिकीय अभिक्रिया है वो किसके द्वारा की गई थी। तो देखिए प्रथम नाभिकीय अभिक्रिया किसके द्वारा की गई थी, तो रदरफोर्ड के द्वारा की गई थी, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन है तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। देखिए इक्कीस नंबर प्रश्न है कि विद्युत धारा का मात्रक है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है। तो देखिए विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। देखिए बाईस नंबर प्रश्न है कि तांबा का कार्यफलन होता है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि तांबा का कार्यफलन क्या होता है। तो देखिए तांबा का जो कार्यफलन होता है कुछ इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन है तो ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। देखिए तेईस नंबर प्रश्न है कि बादलों के द्वारा परिवर्तन होता है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि ऐसी कौन सी किरण होती है जिनका बादलों के द्वारा परिवर्तन होता है। तो देखिए जो अवरक्त किरणें होती हैं उनका बादलों के द्वारा परिवर्तन होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे देखिए सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न आपके board परीक्षा में पूछा जाएगा क्योंकि ये प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न होने वाला है। तो आप लोग इसको क्या कीजिएगा कि अगर याद ना हो तो इसको नोटबुक पे लिखिएगा और लिख के इसको याद कर लीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है, देखिए कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत चुंबकीय प्रकृति की नहीं है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सी ऐसी किरण है जो विद्युत चुंबकीय प्रकृति की नहीं है। तो देखिए जो बीटा किरण होती है वो विद्युत चुंबकीय प्रकृति की नहीं होती है, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पर डी ऑप्शन है तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर। देखिए पच्चीस नंबर प्रश्न है कि ट्रांजिस्टर में विद्युत चालन का कारण है। यहाँ पे आपको ये बताना है कि जो ट्रांजिस्टर होता है उसमें विद्युत चालन का कारण क्या होता है। तो देखिए ट्रांजिस्टर में विद्युत चालन का कारण होता है होल एवं इलेक्ट्रॉन, इसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन है तो सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देखिए हम आपको फिजिक्स के काफ़ी महत्वपूर्ण पच्चीस वायरल ऑब्जेक्टिव प्रश्न बता दिए हैं जो आपके board परीक्षा में बार बार पूछा जाता है, यानी लगातार पूछा जाता है। तो आपको इसमें से जो भी प्रश्न याद ना हो उसे आप लोग याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये प्रश्न आपके board परीक्षा में आएगा तो आप लोग क्या कीजिएगा, चुटकियों में उसे सॉल्व कर दीजिएगा। और देखिए आप अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए। और देखिए ये वीडियो ज़रूर अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए ताकि उनको भी मालूम चले कि ask board पे क्लास हो रहा है। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और देखिए आप लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद से जो बेल आइकॉन आता है उसको दबा के आप ऑल पे कर लीजिए ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। Thanks for watching, मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.